Hey everyone, welcome back to Code Eater with my floating mic. तो आज के वीडियो में इनवाइट किया है मैंने आरव को for a blockchain developer podcast. और आरव के बारे में थोड़ा सा बताऊं तो आरव ने अभी तक सिक्स blockchain hackathons में जीता है। तो I think 2024 की शुरुआत Blockchain को लेकर के इससे अच्छे तरीके से नहीं हो सकती। तो आज हम लोग आरव के साथ बातचीत करेंगे और समझेंगे कि आरव ने सिक्स blockchain hackathons में कैसे जीता। अब क्योंकि लिस्ट थोड़ी लंबी है तो मैं यहाँ पे आपको पढ़ के बता देता हूँ कौन कौन से Hackathons में आरव ने जीता है। पहला है scaling Ethereum by ETH Global, दूसरा है zero to hero by Encode Club, तीसरा है Saga hack by Dora Hacks and Unfold by CoinDCX and so on. तो अभी बहुत सारे Hackathons में आरव ने पार्टिसिपेट किया और जीता भी है। तो आज के वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि हम लोग दो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे लगता है मेरे, वो मैं ज़रूर से पूछना चाहूँगा। पहला क्वेश्चन तो ये है कि आरव को क्या चीज़ अभी भी मोटिवेट कर रही है Blockchain के वर्ल्ड में इंटर करने को, क्योंकि अभी बेयर मार्केट है और काफ़ी हम लोग इस समय स्लो प्रोग्रेस देख रहे हैं, राइट, अपॉर्चुनिटी ज़्यादा नहीं दिख रही हैं। तो आरव को क्या चीज़ इतना मोटिवेट कर रही है, क्यों नहीं वो कोई और टेक स्टैक पे जा रहा, वो क्यों Blockchain में है, इसको समझेंगे। दूसरा क्वेश्चन जो मैं जानना चाहता हूँ कि यार कोई बंदा अगर सिक्स Hackathons जीत रहा है तो क्या प्रोसेस है, मतलब there must be a mindset, right. आप सिक्स Hackathons ऐसे ही नहीं जीत जाओगे, आप एक जीत सकते हो, चलो दो जीत सकते हो, but six hackathons it says a lot, right. तो हम लोग वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है उसको भी समझेंगे इस वीडियो में और जानेंगे। तो चलिए, I hope आप इस वीडियो को लेके एक्साइटेड हो। अगर एक्साइटेड हो तो कमेंट कर दो I am excited. और मैंने एक चीज़ और सोची है 2024 में एक रिचुअल करने की, और वो रिचुअल ये रहेगा कि अब हम थोड़ा टारगेट हम भी सेट करेंगे आप लोगों के लिए कि यार कम से कम इस वीडियो पे 500 लाइक्स आ जाने चाहिए और कम से कम 200 कमेंट्स आने चाहिए। बहुत ज़्यादा हमने नहीं मांगा है 200 कमेंट्स, आप लोग इतने लोग तो देखते ही हो, तो 200 कमेंट्स कर दो, 500 लाइक्स कर दो, तो हमें भी अच्छा लगेगा। तो वीडियो बनाने में तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, no doubt in that, but जब आप लोग की तरफ से भी थोड़ा अप्रिसिएशन आ जाता है कि हाँ ये वीडियो मुझे अच्छा लगा और आप थोड़ा लाइक कर देते हो, कमेंट कर देते हो, तो सच में बहुत अच्छा लगता है। तो ज़रूर से ये कर देना और मिलते हैं अब, चलो इंटरेक्शन शुरू करते हैं और मिलते हैं। तो आरव, अब मैं डायरेक्टली आता हूँ इस क्वेश्चन पे, क्योंकि मुझे लगता है यही क्वेश्चन सबसे पहले पूछने जाना चाहिए, और वो ये है कि इस समय बेयर मार्केट चल रहा है वेब थ्री को लेकर के, right, specially not web three, basically tech space में वेब वो पूरा एक बेयर मार्केट है जहाँ पे इस समय ज़्यादा फंडिंग भी नहीं मिल रही है स्टार्टअप्स को, और वेब थ्री की अगर बात की जाए तो थोड़ी और भी ज़्यादा बुरी हो जा रही है, क्योंकि भाई वेब थ्री एक नया स्पेस है और फिर यहाँ पे एक हम बेयर मार्केट देख रहे हैं जहाँ पे पूरी तरह से फंडिंग भी इस समय रोक दी गई है और काफ़ी मतलब अच्छी सिचुएशन नहीं मार्केट की चल रही है। But still you are consistently doing good in Web three, you are participating in hackathons, you are trying for hackathons, and जब मेरी तुमसे बात हुई थी तो तुमने बताया कि तुम प्रिपेयर भी कर रहे हो साइड में और भी चीज़ें वेब थ्री को लेकर के, ताकि you can prepare for the web three bull run, right. तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ, what is keeping you motivated for this, मतलब why not just go for some different tech stack, you you can do great there as well, but why you are still in web three? क्या ऐसी चीज़ है जो तुम्हें मोटिवेट कर रही है?
First thanks for inviting again. Last time जब आप इनवाइट करा था लाइक बहुत लोगों ने मुझे रीच करा था और उनके अलग अलग डाउट्स थे, तो मैंने उनसे बात भी करा था। और बात है अभी जो मार्केट चल रहा है वेब थ्री में, तो धीरे धीरे अभी कुछ लास्ट वीक से तो थोड़ा थोड़ा सा मार्केट में अच्छी चीज़ें दिख रही है, लाइक ईटीएफ अप्रूव हो गई थी सेक के द्वारा, बिटकॉइन, तो थोड़ी सी मार्केट सही हुई है, but job market is still जो पहले था वैसा ही अभी है।
हम्म।
तो मतलब क्वेश्चन इज कि मुझे क्या मोटिवेट करती है इस बियर मार्केट में भी बिल्ड करने को, तो मुझे ऐसा लगता है कि बियर मार्केट हो या बुल मार्केट हो, डेवलपर्स लाइक जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट हो रही है वो सेम स्पीड से हो ही रही है। जब बियर मार्केट भी थी तब भी डेवलपर्स की उतनी ही वैल्यू थी जितनी बुल, मुझे लगता है कि बुल मार्केट से ज़्यादा वैल्यू डेवलपर्स की बियर मार्केट में थी, क्योंकि यू कैन नॉट, मतलब जब बियर मार्केट है तो आप मार्केटिंग पे फोकस नहीं कर रहे हो, ये सब सिर्फ आप प्रोडक्ट बिल्ड कर रहे हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि बियर मार्केट में अच्छे प्रोडक्ट बिल्ड किए जा सकते हैं।
ओके।
एंड मुझे मोटिवेट करती है कि जो बिटकॉइन की फर्स्ट वाइट पेपर भी थी वहाँ पे लाइक सतोशी नाकामोटो ने, उनकी विजन थी कि अगले नेक्स्ट टेन ईयर ट्वेंटी ईयर्स में Blockchain अडॉप्ट हो, कि जैसे हम लोग करेंसी शेयर करते हैं वो डिसेंट्रलाइज वे में किया जाए। तो अभी जैसे देखा जाए तो Blockchain धीरे धीरे अडॉप्ट किया जा रहा है मार्केट में। अभी रिसेंटली कुछ अच्छे न्यूज आए हैं, लाइक ईटीएफ अप्रूव हो गए, that's a big win for us. तो यस, और बहुत अच्छे लोग मुझे मिल जाते हैं वेब थ्री में, तो मैं चाहता हूँ कि इधर ही वेब थ्री में like better place to build. और मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है अभी थोड़ी सी मार्केट खराब है, बट आगे चल के ये सही हो जाएगा। लाइक इस Blockchain की जो टेक है ये मुझे काफ़ी पसंद, काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी स्ट्रांग भी है, तो ऑब्वियसली ये कभी ना कभी तो ऊपर जाएगा ही फॉर श्योर। और बहुत इंटरेस्टिंग है, लाइक अगर आप डीप में देखोगे तो ये एक बहुत एक ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है जो अदर टेक से नहीं किया जा सकता है, तो एक नीश मार्केट तो है।
ओके।
यस।
ओके, मतलब कि वो वैल्यू प्रपोजिशन तुम्हें दिख रहा है कि यार ये एक ऐसी चीज़ है जो एक बहुत ही वाइटल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है, जो कि ट्रस्ट वो है, जो अभी तक हम लोग ट्रस्ट करते आ रहे थे किसी सेंट्रलाइज एंटिटी पे, अब हमें वो नहीं करना पड़ेगा और प्राइवेसी और सिक्योरिटी ये सारी चीज़ें भी इंश्योर होती रहेंगी।
यस।
तो this is the value proposition. I think this is nice right, because सही बात है, क्योंकि मार्केट एक ऐसी चीज़ है जो कि आज अप और डाउन होगी। आज एआई की मार्केट काफ़ी ऊपर उठी हुई है, मोस्ट प्रोबेबली वो कल डाउन होगी, मतलब हाइप डाउन होगी।
हाँ।
आई एम नॉट सेइंग कि एआई डाउन होगा, एज इन हाइप डाउन होगी, कल कुछ नया आएगा तो people will start looking into that particular thing. But जो वैल्यू प्रपोजिशन है, चाहे आप एआई में हो, चाहे आप वेब थ्री में हो, चाहे आप किसी भी स्टैक में हो, अगर आपको पता है कि ये जो स्टैक मैंने चूज किया हुआ है उसकी एक वैल्यू है, तो आप सच में लगे रहोगे, क्योंकि आपको पता है कि यार ये जो चीज़ मैं कर रहा हूँ ये आगे आज नहीं तो कल तो ग्रो होनी ही है।
हम्म। एग्जैक्टली। हाँ, वो हाइप तो आती जाती रहेगी, बट जो बिल्डिंग फेज में है वो बिल्ड होती रहेगी, अच्छे प्रोजेक्ट्स बिल्ड होते रहेंगे।
करेक्ट।
ये अच्छी बात है। हाँ, बुल मार्केट में आई थिंक जो बेयर मार्केट होता है उसमें जो खराब प्रोजेक्ट्स होते हैं वो अपने आप निकल जाते हैं, क्योंकि मैंने देखा अभी भी कंपनीज हायर कर रही हैं, ऐसा नहीं कि हायरिंग रुक गई।
हाँ।
जो अच्छी कंपनीज हैं जैसे चेनलिंक को मैं देख रहा था, एल्केमी को मैं देख रहा था, ये companies are still looking for developers. वो सोच रहे हैं कि भाई उनको और अच्छे डेवलपर्स इस बेयर मार्केट में मिलेंगे।
हाँ, मैंने भी चेनलिंक में अप्लाई किया था।
Okay, great, nice nice nice.
या और मुझे ऐसा भी लगता है कि जिसके पास जो स्किल्स है ना, अगर वो अच्छा है तो उसके उसके लिए बियर मार्केट क्या और बुल मार्केट क्या, उसकी हायरिंग हो ही जाती है।
हाँ,
In bear market I have seen people earning in crores like being a developer.
correct and Right, value की बात है, आप वैल्यू ला रहे हो मार्केट में तो पैसे तो मिलने ही वाले हैं।
Yes.
ओके, गॉट इट।
हाँ, पैसे
एक क्वेश्चन आरव था, बहुत सारे लोगों ने ये पूछा भी कि क्या प्रोसेस क्या रहता है, मतलब कि क्या कोई एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है दैट तुम और तुम्हारा टीममेट फॉलो कर रहा है कि यार मैं ये स्टेप फॉलो करता हूँ जब भी मुझे किसी हैकाथॉन के लिए प्रिपेयर करना होता है, is there any steps that you follow, what are the secret steps of getting winner position in hackathons, what are those steps?
हाँ। ये सबसे ज़्यादा पूछने वाला क्वेश्चन है। मुझे भी जो टेक्स्ट आते हैं उसमें यही होता है कि मुझे स्टेप्स बताओ, लाइक क्या करने हैं हैकाथॉन में जाने से पहले।
हाँ,
और हाँ, जब लोग नए स्टार्ट कर रहे होते हैं तो उनके लिए एक मेजर प्रॉब्लम होता है कि कैसे क्या करना है।
राइट, करेक्ट,
तो मुझे ऐसा लगता है कि 3 स्टेप है। फर्स्ट कि तुम्हें सर्च करनी पड़ेगी कि सबसे अच्छी हैकाथॉन्स कौन सी है जहाँ पे तुम पार्टिसिपेट करोगे तो तुम्हारे विनिंग की कैपेसिटी, विनिंग की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो। तो फर्स्ट स्टेप इज अच्छे हैकाथॉन्स को देखो। बहुत सारे हैकाथॉन्स होते हैं जिसमें प्राइस के नाम पे वो लोग कुछ क्रेडिट्स दे देते हैं, लाइक AWS क्रेडिट्स, तो दैट आई not not prefer. मतलब जो जिसकी जैसी डिमांड है वो कर सकता है। तो फर्स्ट स्टेप इज कि तुम्हें तुम्हें एक हैकाथॉन देख लो, there are multiple hackathons going on, तो जो तुम्हें पसंद हो, जिसकी प्राइस लिस्ट अच्छी हो, वो सब। अगर पहला स्टेप डन है, हैकाथॉन्स देख लिया, देन सेकेंड स्टेप इज कि जो इसके स्पॉन्सर्स है उनके जो डिस्क्रिप्शन है वो जब वो सब जाके चेक करो, लाइक उनकी क्या डिमांड है इस हैकाथॉन से। हाँ, तो लाइक अगर पॉलीगॉन स्पॉन्सर कर रहा है या फिर अदर्स चेन्स जो नए प्रोटोकॉल्स है वो स्पॉन्सर कर रहा है, तो वो कुछ डिस्क्रिप्शंस देते हैं।
ओके,
I think web two world में कुछ अलग होता है कि वो लोग कुछ प्रॉब्लम स्टेटमेंट पहले से दे देते हैं, बट वेब थ्री में ऐसा नहीं होता है। नॉर्मली जो कंपनीज है वो कुछ क्रिएटिव आइडियाज देख रही होती है, तो वो बस कुछ एक्सपेक्टेशन डिमांड कर देती है कि मुझे ऐसा प्रोडक्ट बिल्ड करो जो डिफाई से रिलेटेड हो, तो वो लोग उन, उनके डिस्क्रिप्शन हाँ, कुछ क्रिएटिव हो, वो पूरा क्लियर आइडिया नहीं देंगे कि थोड़ा सा कुछ हिंट दे देंगे, एंड उसके बाद कि तुम्हें आइडिया सोचना है कि इसके मतलब ये जो डिस्क्रिप्शन है इस पे हम लोग क्या बिल्ड कर सकते हैं।
अब कुछ इनोवेटिव हो।
देन रिसर्च की पहले से उस पर क्या चीज़ बिल्ड हो चुका है, उसके लिए तुम प्रीवियस हैकाथॉन्स के प्रोजेक्ट्स वगैरह देख सकते हो, इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो कि उनके डिस्कॉर्ड कम्युनिटीज, टेलीग्राम में, या फिर उनके जो प्रोडक्ट में जो भी डेवलपर वगैरह है उनसे बात कर सकते हो कि कैसा प्रोडक्ट है, तुम्हें आइडिया कुछ आ रहा है तो उनसे जाके बात कर सकते हो। Then third step is building. और मुझे लगता है कि हैकाथॉन्स में सबसे मतलब जिस जो थोड़ा सा कम है कि वो कोड करना। मतलब अगर हैकाथॉन जीतनी है ना, तो सबसे बड़ी चीज़ है कि तुम्हारी आइडिया स्ट्रांग होनी चाहिए, अच्छी हैकाथॉन होनी चाहिए और जो तुम बिल्ड कर रहे हो वो कैसी होनी चाहिए। उसके बाद कोडिंग तो हो जाती है, अगर सब कुछ क्लियर हो देन कोड कर सकते हो। तो yes, then third step is code. उसके बाद उसको अच्छे से प्रेजेंट करो, उस अच्छी nice video, nice presentation and all.
ओके,
और थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है कि कुछ कुछ नए प्रोटोकॉल्स है, उनकी डॉक्स वगैरह अच्छी नहीं होती है, तो उनके लिए से
समझ गया। हाँ, मेरा भी यही क्वेश्चन था, मतलब कि अब इतने सारे Hackathons में you have participated I think in 12 to 13 hackathons. अब भाई ये भी बता दूं, ऐसा नहीं कि आर आर ने जितने Hackathons दिए वो सब में जीत रहे थे, ऐसा कुछ नहीं है।
या
He has participated more than that, right?
मैंने फिर क्या
तो ऐसा नहीं होता कि जो भी हैकाथॉन में वो जा रहा है और वो विनर हो रहा है तो कुछ उसके अंदर बॉर्न इन कैपेबिलिटी वाला मत समझना कि भाई ये तो कुछ है अंदर से टैलेंटेड टाइप। तो he has participated in various hackathons और वहां पे उसके बाद 6 Hackathons में he is able to made it. तो मेरा यही क्वेश्चन था कि इतने सारे Hackathons, सबकी अपनी अपनी टेक स्टैक्स, अपने अपने प्रोटोकॉल्स, पॉलीगन कराएगा तो कहेगा भाई मे, मतलब मेरे को ज़्यादा प्रायोरिटी दो तो मैं तुम्हें ज़्यादा इनाम दूंगा।
हाँ।
तुम किसी और जगह जाओगे, एलगोरैंड जाओगे तो कहेगा यार मेरे को ज़्यादा प्रायोरिटी दोगे तो मैं तुमको दूंगा थोड़ी।
हम्म।
तो ये इतनी सारी टेक स्टैक्स इतने कम समय में मतलब कैसे पॉसिबल है? मतलब एक एज अ बिगनर तो मुझे तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है कि यार ये इतनी सारी टेक स्टैक इतने कम टाइम ये कैसे हो रहा होगा?
हाँ, तो हैकाथॉन में सबसे मुश्किल चीज यही है कि सब कम टाइम में कम रिसोर्सेज के साथ तुम्हें बिल्ड करनी है। लाइक अगर वही दो दिन जो समय मिलता है, अगर उसमें दस दिन दे दे तो दस दिन में तो कोई बिल्ड कर देगा, बट वही दो दिन में वही कम रिसोर्सेज के साथ उनके डेवलपर से बात करके, और वेब थ्री की चीज़ें में एरर्स बहुत आती है क्योंकि अभी बहुत नई नई चीज़ें हैं, तो मुझे लगता है सबसे डिफिकल्ट चीज़ वही होती है, उनके जो रिसोर्सेज वगैरह होती है वो फॉलो करो। जि, जि, जितने भी नए Hackathons में जाओगे सारे में नए स्पॉन्सर्स, क्योंकि हर डे कोई नया नया प्रोटोकॉल्स लॉन्च हो ही रहे,
समझ रहा हूँ। और I think fundamentals remains the same, only the thing is कि you have to build something different using the resources that you have.
तो उनके डॉ-
मतलब फंडामेंटल्स तो वही रहेंगे, इनोवेटिव प्रोजेक्ट, अच्छा प्रोजेक्ट।
हाँ, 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 आइडिया का फंडामेंटल सेम, टेक चेंज हो सकता है अगर प्रोटोकॉल चेंज हो रही है तो कोड वगैरह में थोड़ा बहुत दिक्कत आता है, बट उनकी तरफ से सपोर्ट मिल जाती है।
हम्म।
अगर वेब थ्री के Hackathons है तो अच्छे अ, मतलब सपोर्ट्स मिल जाते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि उनकी डॉक्स उतनी अच्छी नहीं है कि डेवलपर्स लाइक दो दिन में ही समझ जाए, तो वो लोग रखते हैं अपने डेवलर को रखते हैं और मतलब बहुत सपोर्टिव होते हैं वो लोग।
ओके। हम्म। Wow.
तो ये they help.
Okay, that's nice, that's nice भाई, सुन लो सब लोग।
अगर ऑफलाइन Hackathons है देन इवन बेटर।
हम्म,
लाइक मैं ईथ इंडिया में था, वहाँ पे ये उनके जो डेवरेल या फिर उनके जो डेव्स थे वो टेबल पे आके पूछ रहे थे कि तुम्हें कोई दिक्कत है तो बताओ, लाइक हम हेल्प करते हैं ऐसे।
हाँ, वाह, ग्रेट ग्रेट तो I think भाई यहाँ पे सब लोग देख लो, पूरा सपोर्टिंग कल्चर है वेब थ्री का, और ये चीज़ मैंने भी देखी है। जो लोग हेटर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा हार्डकोर हेटर्स हैं यहाँ पे, बट जो अगर आपको सपोर्ट करना चाहते हैं दे आर फुल सपोर्टर, मतलब आपको पूरी मदद मिलेगी if you are ready to take a chance on it, इसमें कोई डाउट नहीं है।
हाँ।
तो अच्छा ये तो चलो हो गया रहा, बट क्या ऐसा कुछ होता है क्या, मतलब जैसे कि लेट्स से तुम कौन से प्लेटफॉर्म, कैसे पता चलता है कि ये Hackathons कब हो रहे हैं? जैसे अगर कोई हैकेथॉन होने वाला है तो how do you get to know about all these?
तो तुम्हें एक्टिव रहना पड़ेगा, कुछ-कुछ कम्युनिटीज़ हैं वहाँ पे, जैसे डेफोलियो की अक्सर ही Hackathons होती रहती है वेब थ्री के रिलेटेड, तो उनकी ईमेल सब्सक्राइब करके रखो।
Hmm.
देन ईथ ग्लोबल की Hackathons वो लोग तो पहले ही अनाउंस कर देते हैं कि इस ईयर में कौन-कौन सी हैकाथॉन होने वाली है, तो उसको पहले से प्लान कर सकते हो।
Okay.
देन डेव डेव पोस्ट भी काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे Hackathons मिल जाते हैं। देन डोरा हैक्स, इनकोड क्लब की Hackathons होती है काफ़ी अच्छे, और जो स्पेसिफिक चेन से भी रिलेटेड Hackathons होते हैं, तो आ, तुम्हें एक्टिव रहना पड़ेगा आ, उनकी कम्युनिटीज में, तभी पता चलेगा।
समझ
या फिर ट्विटर पे, वेब थ्री, मुझे लगता है कि वेब थ्री की सारी चीजें ट्विटर पे ही होती है, तो अगर ट्विटर पे एक्टिव हो तो you are updated with it.
समझ रहा हूँ। hmm, मतलब ट्विटर पे भी जैसे क्या है ना, मैं एज अ बिगनर से पूछना चाहूँगा, एज अ स्टैंड से, कि बिगनर भी जब एक ट्विटर पे जाता है तो कोई ऐसी चीज है नहीं कि हाँ मतलब ये वो जगह है जहाँ पे तुम्हें सारे आइडियाज मिल जाएंगे या फिर सारे Hackathons की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आई थिंक वहाँ पे भी हमें शुरुआत में कुछ फंडामेंटल्स जो ट्विटर चैनल्स हैं, जैसे मैं कह दूंगा पॉलीगन हो गया, Ethereum का हो गया, इस तरह के जो थोड़े अच्छी कंपनीज हैं उनको फॉलो करें और उनके थ्रू शायद हमें ज़्यादा पता चल सके कि वो किसको ज़्यादा, राइट, मुझे लगता है, क्योंकि ऐसे कैसे पता चलेगा, मतलब ट्विटर तो एक पूरा ओशन है, अब मुझे क्या पता कौन सी कंपनी क्या कर रही है।
हाँ। हाँ।
आई थिंक ये चीज़ मैंने, हाँ
अच्छी चीजें फॉलो करो, अदरवाइज वो पूरी गंद मतलब डिस्ट्रैक्ट ही कर देंगे अगर तुम अच्छी चीजें नहीं देखते तो।
राइट, वही चीज़, हाँ ये चीज़ मैंने देखी है।
एग्जैक्टली।
आप लोग ये कर सकते हो, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इस बार, क्योंकि मैं काफ़ी नेटवर्किंग पे वर्क कर रहा था अपने, तो भाई जो अच्छे लोग हैं ना उनको फॉलो करो, फिर तुम देखो कि जो अच्छे लोग होते हैं उनके ऊपर कमेंट्स आते हैं, तो वो लोग भी होते हैं ज़्यादातर अच्छे ही लोग होते हैं, तुम उनको फॉलो कर लो भाई, और वो जो अच्छे लोग हैं किसी पे कमेंट कर रहे हैं तो उनको भी फॉलो कर लो कि भाई इसको कमेंट किया गया कुछ सोच ही किया गया होगा, ऐसे उनके पास टाइम नहीं है इतना, तो ये कर लो, तो ये फायदा तुम्हें देगा।
हाँ। हाँ, अच्छे लोग। एग्जैक्टली। हाँ, ये अच्छे।
ओके नाइस, सही है।
हम्म।
तो अच्छा अपार्ट फ्रॉम एक चीज़ मुझे और बताना, जैसे कि अभी, अ, कुछ Hackathons होते हैं जिनके बारे में पता चल जाता है कि अब ये होने वाले हैं, जैसे अभी तुमने बताया, तो क्या उनके लिए प्रिपरेशन पहले से शुरू कर देते हो कि यार ये हैकेथॉन होने वाला है तो चलो इसके बारे में पहले से ही प्रिपेयर कर लेते हैं, क्योंकि या फिर जैसे होता है ना कुछ Hackathons से मैं पढ़ता हूँ तो उसमें ये रहता है कि if you have an idea before, मतलब कुछ है आपके पास पहले से बनाया बनाया तो कुछ आप हमको बता दो पहले से, फिर उसके बाद ही आप आइडिया को शुरू करो अगर आपने कुछ पहले से बना के रखा है। तो क्या पहले से ही शुरू कर देते हो या फिर वेट करते हो कि जब हैकेथॉन एकदम स्टार्ट होने ही वाला होगा तभी करेंगे? क्या प्रोसेस होता है?
हम्म।
टू बी ऑनेस्ट हम डेवलपर्स हैं तो लास्ट टाइम में ही काम करते हैं जब डेडलाइन नज़दीक आती है। बट जो बिगनर्स है उनके लिए अगर वो Hackathons के स्पॉन्सर्स पहले अनाउंस हो जा रही है, देन हम देन कुछ सोच सकते हैं।
ओके
अगर sponsors most of the hackathons में होते हैं कि जब हैकाथॉन क्लोज आती है 1 2 3 दिन पहले ही वो लोग स्पॉन्सर्स अनाउंस करते हैं ताकि कोई पहले से बिल्ड करके ना पाए आ पाए। अगर कोई पहले से बिल्ड कर रहा है तो ऑब्वियसली उनके स्पॉन्सर्स की डिमांड को मीट नहीं कर पाएगा तो वो विन नहीं करेगा।
हाँ ये बात तो सही
अच्छा परफॉर्म करेगा बट विन नहीं करेगा। और कुछ-कुछ हैकाथॉन है जिनमें अगर तुम बहुत हैकाथॉन में पहले से पार्टिसिपेट कर रहे हो तो तुम्हें आइडिया होता है कि यहाँ पे कौन-कौन स्पॉन्सर्स आने वाले हैं और अगर उनकी कम्युनिटीज़ में एक्टिव हो तो उनकी जो लेटेस्ट प्रोडक्ट जो लॉन्च हुई है, तो तुम श्योर हो कि उससे रिलेटेड वो लोग कुछ बाउंटी रखने वाले हैं।
है। हाँ।
Then in that case आप कर सकते हो but most of the cases में नहीं होती है।
wow.
वो जो बहुत एक्सपीरियंस लोग हैं उन्हें कुछ इंटरनल न्यूज़ होती है कि लाइक जब ईथ इंडिया की थी तो कुछ-कुछ लोगों को पता था कि ये स्पॉन्सर्स होंगे और इनकी अभी लेटे रिसेंटली ये प्रोडक्ट लॉन्च हुई है, तो इससे रिलेटेड ये लोग बाउंटी रख सकते हैं।
हम्म। ओके।
वो लोग भी गेस ही कर रहे थे बट उनकी गेस सही थी, जो मैं कनेक्टेड था उन लोगों से।
समझ रहे थे, मगर प्रोबेबिलिटी बढ़ा रहे थे सेलेक्टिंग होने की, यही चीज़ मैं कहता, मतलब उन्होंने अपनी प्रोबेबिलिटी बढ़ा ली कि गेस किया कि इसके अराउंड ही कुछ होगा तो लेट्स बिल्ड समथिंग, नहीं होगा तो कुछ और बना लेंगे, बट अगर इसके अराउंड निकल गया तो जल्दी बन जाएगा प्रोजेक्ट और ज़्यादा ऑप्शंस होंगे जीतने के।
हाँ,
ओके, समझ गया। तो जैसे अभी Hackathons जब नहीं हो रहे थे तब क्या करते हो उस टाइम पे? Like are you preparing something, कोई रिसोर्सेज, क्या क्या होता है इस टाइम पे जब कुछ नहीं हो रहा होता है Hackathons में?
Hackathons जब नहीं हो रहा था तो लास्ट अराउंड मार्च से नवंबर दिसंबर तक मैं जुरावर्स में था, उधर मैं इंटर्न था।
हम्म।
अभी भी स्टिल कनेक्टेड विद
किसमें थे, किस किस चीज में थे तुम?
हाँ, जुरावर्स कंपनी ये गेमिंग की कंपनी है, वेब 3 से रिलेटेड ही।
ओके ओके ओके।
तो मैं वहाँ पे काम करता था।
हम्म।
और अभी तो मैं फ्री हूँ रहता हूँ, Hackathons अगर नहीं होते तो अभी मैं कुछ 2-3 महीनों के लिए ब्रेक पे हूँ। तो मैं कुछ नई-नई चीज़ें नई-नई चीज़ें सीख रहा हूँ ताकि मैं खुद को प्रिपेयर कर लाऊँ कर पाऊँ कि नेक्स्ट बुल रन जब अच्छी हायरिंग हो।
ओके।
बुल रन तो अभी थोड़ी-थोड़ी सी दिख रही है मार्केट में अगर रेट वाइज़ देखोगे तो, but hiring is still same जैसा पहले था उससे लगता है कि थोड़ा-सा और खराब ही हो गया है अभी कुछ लास्ट के 1-2 महीनों में।
समझ रहा। hmm, हाँ मैं समझ, वो तो है।
तो मुझे लगता है कि हायरिंग तो होगी अच्छी, तो उसके लिए मैं रेडी हो रहा हूँ कि अब उस टाइम पे ना जाके मैं बोलूँ कि अब मैं ये चीज़ नहीं आती, वो चीज़ नहीं आती। तो मैं पहले से सीख रहा हूँ ताकि मैं जब बुल रन हो तब मैं अच्छा कर पाऊँ।
समझ रहा। ओके, मैं भाई एक चीज़ बता दूं, हायरिंग जब वो बात हो रही है तो हायरिंग ऐसे ही नहीं सिर्फ वेब थ्री में ख़राब चल रही है, पहले ही बता दूं, और भी स्टैक्स में ऐसा ही हाल है। तुम जाके यूट्यूब पे सर्च कर लेना, रिसेशन काइंड ऑफ कुछ भी सर्च करना तुम्हें दिख जाएगा कि ऐसा नहीं कि सिर्फ वेब थ्री में ख़राब चल रही है, बट हाँ क्योंकि वेब थ्री नया है, अभी थोड़ी कम स्पेसेस हैं तो वो स्पेसेस और कम हो गई हैं, तो इसलिए तुम्हें कम दिखेगा अपॉर्चुनिटीज। ज़्यादातर सीनियर डेवलपर्स के लिए ही अपॉर्चुनिटीज दिखेगी, जो स्पेशली थ्री टू अबव ईयर्स के, मतलब अगर आपके पास तीन साल से प्लस का एक्सपीरियंस है तो ज़्यादातर चांसेस है कि आपको वहीं पर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ये चीज़ है। ओके, तो एक चीज़ मेरे पर बहुत सारे क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आए थे कि क्या artificial intelligence web three developers की जॉब को खा जाएगा? क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो अभी आ रहा है, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि एआई जो है वेब थ्री को ले जाएगा। अभी मेरे पास एक टेलीग्राम पे मैसेज भी आया जिसमें था कि आ, कि मैंने उन, उन, उस बच्चे ने कोई टेडेक्स का वीडियो देखा था और उस पर रिप्लेट्स के उन्होंने पूरी 80 टू 90 परसेंट का एक पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया था यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पूरा एक, मैंने नहीं देखा वो video. So what do you think about it, क्या artificial intelligence web three developers की जॉब खा सकता
हाँ, अभी तो मुझे नहीं लगता कि अगले 5-10 सालों में तो नहीं होने वाला। उसके बाद भी मुझे नहीं लगता कि ये पॉसिबल है क्योंकि आप किसी भी एआई से कोड करने जाओगे ना तो उनकी जो है उनकी जो कोड आती है, तो अगर आप उनको बोलोगे कि मुझे एक लैंडिंग पेज बना के दो, तो वो लैंडिंग पेज बना के दे देते हैं।
है? हम्म
फिर आप उनसे पूछो कि आप बैकएंड बना के दो, तो मोस्ट प्रोबेबली वो लोग बैकएंड भी बना के बट ये जो कनेक्ट करने का जो बात आता है ना कि फ्रंट एंड को बैकएंड से कैसे इंटरैक्ट कराएँगे और बैकएंड कैसे हमारा दूसरे एपीआई वगैरह से कैसे भी कनेक्ट होगा।
हम्म समझ रहा हूँ।
वहाँ पे मुझे लगता है कि वहाँ पे डेवलपर्स की ज़रूरत होंगी ही।
ओके, अंडरस्टैंड।
तो लाइक पूरी चीज़ें तो थोड़ी-थोड़ी सी हेल्प कर सकता है एआई बट पूरी मुझे नहीं लगता कि इट्स पॉसिबल कि डेवलपर्स तो रहेंगे ही।
हम्म
हाँ, जो मीडियोकर डेवलपर्स है उनकी जॉब तो ज खतरे में है ही। इवन अभी बहुत लोगों ने जॉब लूज़ किया है। तो जो बस ऐसे ही आ रहे हैं और थोड़ा बहुत कोड फिक्स कर रहे हैं तो उनके लिए तो या it's scary.
बहुत सारे लोगों ने थोड़ा मुश्किल चल रहा है। अंडरस्टैंड, समझ रहा हूँ, सही है।
और ये रेप्लिट वाला जो पूरा कोड बन गया था, इ ये मैंने भी ट्राई किया है, लाइक हो जाता है।
हाँ
थोड़े बहुत चेंजेस करने होते हैं, वो हो जाता है, बट स्टिल सिर्फ फ्रंट एंड बन गया, बट अब तुम्हें अपने नीड्स के हिसाब से उसको चेंज करनी है ना कि तुम्हारा बैकएंड कैसा है, उसके हिसाब से फ्रंट एंड बनेगा, राइट?
राइट,
अब अब वो फ्रंट एंड तो उसने बना के दे दिया ना एआई ने, वो अपने हिसाब से। तो वो मुझे नहीं लगता कि वो प्रोडक्शन में जा सकता है, क्योंकि वो कोड लॉन्ग टर्म के लिए मेंटेन करना पड़ता है, उसमें चेंजेस कैसे होने चाहिए, वो अपग्रेडेबल है या नहीं, तो या लॉट्स ऑफ थिंग।
समझ रहा हूँ।
अभी तो उस टाइप का कोड नहीं प्रोड्यूस होता। सो
नहीं वो तो है। I think artificial intelligence एक असिस्टेंट की तरह ही है अभी के लिए फिलहाल, जो अभी जितना अभी उसका वो हुआ है, तो मुझे लगता है कि असिस्टेंट को क्या आ, मतलब पूछना है, क्या करवाना है, वो एक डेवलपर ही ज़्यादा अच्छे से बता पाएगा। मतलब एक नॉर्मल पर्सन इतना अच्छा नहीं बता पाएगा। अगर आपके पास लॉजिक बिल्डिंग की कैपेबिलिटी नहीं है तो आप कैसे बताओगे कि यार क्या करना है? तो वो उसको पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है।
हुँ।
वो थोड़ा बहुत ये दे सकता है, हाँ तुम ये कर लो वो कर लो, थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकता है। पर एक डेवलपर जब तक बताएगा ही नहीं कि करना क्या है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करेगा कैसे?
हमें कुछ ना कुछ तो कमांड देना पड़ रहा है अभी के लिए। फिलहाल मैं फिर से कह रहा हूँ, ये जब रिकॉर्ड हो रहा है वीडियो, हू नोस कि आफ्टर टू थ्री इयर्स बाद कैसा क्या हो, बट अभी के लिए इसी तरह की चीज़ें चल रही हैं मार्केट। ओके, तो आरव इसके अलावा what are the other resources that you follow? मतलब कोई एक, कोई ऐसा है क्या, कोई खजाना है जो तुम्हें पता है और लोगों को नहीं पता है कि यार ये वो चीज़ है जो मैं फॉलो करता हूँ एंड दिस इज समथिंग जो लोगों को नहीं पता है, कुछ ऐसी चीज़ है? क्योंकि ये भी एक क्वेश्चन मेरे पास आया था कि what are the resources that you follow basically.
अ, मुझे ऐसा नहीं लगता कि जो मेरे पास है वो और किसी के पास नहीं है। सब लोगों के पास सेम एक्सेस है, सब लोग ट्राई कर सकते हैं।
Okay.
ऐसा कुछ ख़ास है नहीं कि मैं उस और लोगों को लगता है कि मैं आऊँगा, हैकाथॉन जीत जाऊँगा, पैसे बना जाऊँगा, बट सीरियसली मैं बता रहा हूँ Hackathons में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगते हैं। इवन जो तुम स्टार्टअप में काम कर रहे हो तो तुम चि-, चिल कर रहे हो कि 9 से 5 तुम कर रहे हो, बट तुम्हारी अगर हैकाथॉन की डेडलाइन है तो तुम्हें पता नहीं कि तुम 2 दिन से सोए नहीं हो।
हम्म, ये बात है, राइट।
हाँ।
आई थिंक इसलिए कंपनीज प्रेफरेंस भी देती है क्योंकि एडवांटेज होता है आपको Hackathons ज्वाइन करने का।
लाइक मेहनत तो करनी पड़ेगी।
बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे कि Hackathons के ज्वाइन करने का एडवांटेज क्या है। पहली चीज़ आपको एक रिकग्निशन मिल जाता है, आपको अच्छी नेटवर्किंग मिलती है, इस फिर आपको कंपनीज पे ज़्यादा प्रेफरेंस भी मिलती है बिकॉज आपने अपने स्किल्स को प्रूव कर दिया है।
हम्म।
अब जैसे आरव ने बताया दो दिन तक जागना है, तो भाई मतलब अगर आप दो दिन तक जाके कोई जीत रहे हो, मतलब कि कंपनी को आप पे भरोसा होगा ना कि कल को मेरे प्रोडक्ट में कुछ होगा तो ये बंदा दो तीन दिन तक जाग सकता है मेरे लिए, जगाए ही नहीं, अगर जागना पड़े तो जाग जाएगा क्योंकि इसको इंटरेस्ट है, राइट।
हाँ। हाँ, एग्जैक्टली।
तो ये एडवांटेज है।
हाँ।
And apart from that Aarav, एक क्वेश्चन और है मेरा कि अभी एक क्वेश्चन मेरे पास जो मैं चैट में भी देख रहा हूँ कि आप क्या फॉलो कर रहे हो, रस्ट फॉलो कर रहे हो कि सॉलिडिटी फॉलो कर रहे हो? What is your preferred programming language when it comes to web three
हम्म, पहले तो मुझे रस्ट सॉलिडिटी आती थी, बट अभी जो मैंने ब्रेक लिया इसमें थोड़ा-थोड़ा सा रस्ट सीख रहा हूँ, क्योंकि रस्ट की डिमांड बहुत बढ़ रही है।
और अदर थिंग? ओके, नाइस। हम्म, ओके, समझ।
हाँ।
अभी मतलब अभी रस्ट पे फोकस है, सॉलिडिटी थोड़ा कम है अभी तक। अच्छे जितने Hackathons हुए उसमें what are the tech stacks, like what are the different tech stacks that you are using?
Mostly project web three की होती है, बट अगर आप ढंग से देखोगे तो वहाँ पे मर्न स्टैक बहुत ज़्यादा यूज होती है।
Right, understand.
If you are good with MERN stack then ये एडवांटेज है। उसके बाद बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में तो ऐसा होता है कि तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट लिखनी भी नहीं होती है।
हम्म,
कुछ ऐसे प्रोटोकॉल्स लाइक अगर लेंस प्रोटोकॉल पे बिल्ड कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि वहाँ पे Smart Contract की भी जरूरत होती है, ऐसे डैप बिल्ड कर सकते हो सारे उनके।
हम्म, करेक्ट,
यस, टेक स्टैक की बात करें तो सॉलिडिटी एंड मर्न स्टैक आनी चाहिए। और सबसे, सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है कि जो नए प्रोटोकॉल्स है उनको इंटीग्रेट करना। मर्न और सॉलिडिटी तो हो जाती है क्योंकि इनके बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज है, तुम पहले से सीख के भी आते हो।
सही बात है। रिसोर्सेज हैं और इजी भी है। आई थिंक रस्ट थोड़ा डिफिकल्ट हो जाती है बिकॉज वो मल्टीपर्पज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और सॉलिडिटी से इसीलिए बनी ही थी कि you can easily connect with Solidity programming language.
और हाँ। हम्म।
तो भाई ये भी ध्यान रखें आप लोग कि और मार्क इस समय मार्केट भी देखो ऐसा है, पहले मैं भी कहता था कि देखो सॉल्टी पढ़ लो, काफ़ी थोड़ा बहुत इधर भी पढ़ लोगे उधर भी पढ़ लोगे तो हो जाएगा, बट अब मार्केट चेंज हो रही है, बेयर मार्केट में हम लोग आ चुके हैं, चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो you have to be good at multiple things. अब मैं मल्टीपल थिंग्स कह रहा हूँ तो ऐसा नहीं कि तुम अब सब कुछ पढ़ने एक साथ लग जाओ, मीन्स स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को कवर अप करो अच्छे से। जावास्क्रिप्ट पढ़ो, मैं कहूँगा जावास्क्रिप्ट अच्छे से पढ़ लो, जावास्क्रिप्ट पढ़ लोगे अच्छे से तो मर्न आराम से क्लियर हो जाएगी, मतलब आराम से ऐसे कि तुम्हें कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ मैं मर्न, जब तुम मर्न पे काम करोगे, जिनको मर्न नहीं पता है, Mongo DB, Express, React and Node JS की बात हो रही है, तो वहाँ पे आराम से तुम्हारा काम चल जाएगा अच्छे से, ठीक है।
Very important.
एक क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ आरव कि सर्टिफिकेशन कौन सा किया है कि तुमने यूट्यूब से पढ़ा है? तो भाई जिनको आरव के बारे में थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता देता हूँ और आप फिर बताएगा। He is doing currently BSc from mathematics. सुन लो भाई, बीएससी फ्रॉम मैथमेटिक्स, कोई कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड नहीं है आरव का, ठीक है। But now over to you Aarav, कि कहाँ से भाई तुम पढ़ रहे हो, कोई सर्टिफिकेशन तुमने स्टार्ट कर लिया है या फिर तुम यूट्यूब से ही पढ़ रहे हो या डॉक्यूमेंटेशन से पढ़ रहे हो?
हाँ, टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ सर्टिफिकेशंस वगैरह तो अभी तक नहीं स्टार्ट करा है। मैंने यूट्यूब से ही करा था और जब स्टार्ट करा था तो स्टार्टिंग में मैं एक यूडेमी का कोर्स लिया था और फिर उसके बाद आपके यूट्यूब चैनल्स को मैं फॉलो करता था और कुछ-कुछ अ, और भी चैनल्स थे उनको मैं फॉलो करता था कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह के लिए।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ समझ रहा।
और जो मेरी सबसे बड़ी ब्रेक थ्रू रही थी कि वो मैं शुरू में स्टार्ट कर दिया था लोगों को रीच आउट करना।
हम्म
तो जो पहले के Hackathons विनर्स होते थे ना, मैं उनकी जाके डेवफोलियो पे प्रोफाइल चेक करता था और फिर उनको टेक्स्ट करता था कि bro can you help me I am beginner and हाँ, कैन यू हेल्प मी नहीं, ऐसा भी बोल देता था कि आप मुझे टीम में ले लो, मैं से जो पैसे जीतोगे मैं उसमें से शेयर नहीं लूँगा, जस्ट कंट्रीब्यूट करूँगा।
हम्म networking. हाँ। वाओ वाओ,
तो सामने वाला बंदा भी सोचता था कि क्या मतलब अगर एक लाइन भी कोड लिख दे रहा है तो वो बेनिफिट है, पैसे तो ले नहीं रहा। तो ऐसे मैं बताऊँ तो मैं 10 से ज़्यादा विनिंग प्रोजेक्ट्स में था।
समझ रहा, ये हो,
तो मैं वहाँ पे शेयर नहीं लिया था जब मैं सीख रहा था।
समझ रहा।
तो yes.
Okay, so nice, so nice. Okay, let me take some more questions. एक क्वेश्चन है दैट uh, अभी क्या है कि इंडिया में जैसे क्रिप्टो एक्सचेंजेस को रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है, स्पेशली सेंट्रलाइज क्रिप्टो एक्सचेंजेस को, so what do you think कि इसका कोई इंपैक्ट पड़ेगा Blockchain इंडस्ट्री पे आने वाले टाइम में?
हाँ, मैं मुझे लगता है कि ये सब जो बैन हो रहा है, इसके पीछे का वजह है कि लोग टैक्स नहीं देते थे। वो जो पी2पी जो सेल कर देते थे, बाय कर देते थे, वहाँ पे टैक्स नहीं दिया जाता था इसलिए।
हम्म, करेक्ट, एब्सोल्युटली करेक्ट।
यहाँ पे कोई ऐसा फ़ फ्लो नहीं है कि इसकी वजह से बैन कर रहा है कि क्रिप्टो बैन है।
हम्म
कुछ मेजर रीज़न है, बस वो टैक्स पे नहीं होता था ना, अगर वो क्लियर कर ले बाइनेंस या फिर जो भी अदर एक्सचेंजेस है, देन वो सही हो जाएगा।
देखो मैं तुम लोग को एक चीज़ और बताऊंगा, जितने लोग भी ये पूछ रहे हो और ये जो बैनिंग का जिनको डर है, मैं तुमको बताता हूँ कि गवर्नमेंट जो है वो फिर से बोलूँगा, जितनी सेंट्रलाइज चीज़ें हैं उन्हीं को बैन कर सकती है, पहली चीज़। वो किसी भी डिसेंट्रलाइज चीज़ को बैन नहीं कर पाएगी। और ये चीज़ अच्छे से अपने दिमाग में डाल लो, क्योंकि गवर्नमेंट नहीं कर पाएगी ये भाई। जहाँ हज़ारों कंप्यूटर्स रन कर रहे हो तो गवर्नमेंट सबको टारगेट पहली बात तो नहीं कर सकती, ऐसा करना पॉसिबल नहीं, क्योंकि भाई हर नोड अपने अलग कंट्री में रन कर रहा है, अपनी अपनी जुरिस्डिक्शन में रन कर रहा है, तो ऐसा नहीं कि कल जाएगी इंडियन गवर्नमेंट और किसी को भी कहेगी अच्छा इसको पकड़ लो, ऐसा नहीं होता भाई, ठीक है।
हम्म,
पहली बात तो जुरिस्डिक्शन वाली बात समझ आ रहा हूँ। दूसरी चीज़ तुम ये भी समझ लो कि अभी और कंट्रीज में इसको एक्सेप्ट करने के लिए कदम बढ़ाना शुरू कर दिया गया है। अब ये जो बिटकॉइन का ईटीएफ है, जिनको नहीं पता है थोड़ा सा पढ़ो बिटकॉइन ईटीएफ के बारे में। मतलब कि आप मैं ये नहीं कह रहा यहाँ पे बिटकॉइन को एक्सेप्ट किया, मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, यूएसए ने एक्सेप्ट नहीं किया बिटकॉइन को, but now as an investor आप बिटकॉइन को एक तरह से अपने पोर्टफोलियो का पार्ट बना सकते हो without directly investing on it. आप प्राइजेस की फ्लक्चुएशन को देख देख के, अब ईटीएफ की कॉम्प्लेक्सिटी में मैं नहीं जाऊंगा, बट द पॉइंट इज कि उसके बाद से मैंने एक यूट्यूब पे पोस्ट भी आप लोगों के साथ शेयर किया था जहां पे मैंने बोला था ये की क्या दिखा, दिखा रही है, तो आपने देख, अगर आप देखोगे इस समय बिटकॉइन का प्राइस वो बढ़ने लगा है, ठीक है, and this is a good sign for bringing trust back, ठीक है। अब ठीक है, ये तरीका थोड़ा अच्छा नहीं है ईटीएफ वाला, मैं नहीं मानता कि ईटीएफ बहुत अच्छा तरीका है, बट ठीक है, अभी क्योंकि हम लोग बहुत ही इस स्टार्टिंग स्टेज में है तो थोड़ा बहुत तो भाई हमें किसी ना किसी बेस पे पैर रखना पड़ेगा, और फिर जब हम लोग अच्छे से करने लगेंगे तो I think we will make through it, okay.
हाँ।
तो इस डर से तो थोड़ा निकल ही जाओ कि कोई भी इसको बैन कर सकता है, और एक कंट्री बैन करी तो सारी नहीं करेगी, ओके। अच्छा, कुछ लोग पूछ रहे हैं प्रोजेक्ट आइडियाज़ के लिए, तो यार देखो प्रोजेक्ट आइडियाज़ के लिए आरव ने पहले ही बताया है, तो प्रोजेक्ट आइडियाज़ के लिए आपको यही करना है कि Hackathons के जो प्रीवियस Hackathons होते हैं उनके प्रोजेक्ट को स्टडी करो, और उनको स्टडी करके आपको आइडिया लग जाएगा कि नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या बनाया जा सकता है। तो एक वास्ट वैरायटी ऑफ प्रोजेक्ट्स आपको मिल जाएंगे, Hackathons जो भी अभी तक हुए हैं उनके प्रोजेक्ट्स का एक पूरा वेब पेज होता है, you can go and study about them. उनके छोटे छोटे ट्यूटोरियल्स भी रहते हैं, वीडियोस भी रहते हैं जो पिचिंग के लिए बनाए जाते हैं, you can learn about them और फिर आपको आइडियाज वहाँ से मिल जाएंगे।
hmm.
ओके आरव, एक क्वेश्चन ये है कि मिनिमम प्री रिक्विजिट क्या है स्टार्ट करने की पार्टिसिपेशन इन Hackathons? क्या मतलब मिनिमम क्या प्री रिक्विजिट होती है अगर आपको हैकेथॉन में पार्टिसिपेट करना है? Is there any minimum prerequisites? मतलब कुछ चीज़ें ऐसी हों जो पहले से पता होनी चाहिए।
हाँ, तो मुझे लगता है कि अगर एक भी स्किल आती है, अगर तुम्हें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ लिखनी आती है तो you can team up with other members जिनको फ्रंट एंड आती है, जिनको बैक एंड आती है।
हम्म।
तो ऐसा कुछ मिनिमम रिक्विजिट प्री रिक्विजिट तो मुझे नहीं, अगर कोई भी एक स्किल आती है, अगर तुम्हें सिर्फ फ्रंट एंड ही आती है ना, तो उनकी कम्युनिटीज में जाओ और लिखो कि I am a front end developer, I want team up with someone, तो तुम्हें वहाँ पे कोई ना कोई मिल ही जाएगा जिसे कॉन्ट्रैक्ट लिखने आता है, बैक एंड आता होगा।
hmm,
अगर तुम्हें बैक एंड आती है, सॉलिडिटी आती है, तो ऐसा करके you can team up and जो Hackathons में जनरली ऐसा ज़रूर होता है कि अगर तुम 3 लोगों के साथ टीम अप कर रहे हो तो, तो एक बंदा पक्का सो रहा होगा, <laughs> वो काम नहीं कर रहा होगा।
हम्म। ओके, समझ रहा।
तो उसकी काम अगर तुम्हें करनी पड़ेगी तो तुम वहाँ पे सीख जाओगे। अगर मान लो कि वो बंदा सॉलिडिटी वाला था जो रेस्ट कर रहा है, अब तुम्हें if you are serious then तुम्हें लगेगा कि भाई कुछ तो करते हैं, तो उधर तुम सीख जाओगे ऐसा।
हम्म। समझ रहा। और एक क्वेश्चन ये भी है कि ग्रुप नहीं इजीली फाइंड आउट होते, मतलब Hackathons में जल्दी, मतलब एक स्टूडेंट का क्वेश्चन है कि मेरे कॉलेज में मैं अकेला हूँ और मुझे ग्रुप्स नहीं मिलते इजीली। आई थिंक इसके लिए तो एक पूरा उनका भी एक Hackathons जो ऑर्गेनाइज कराते हैं वो भी इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, मुझे लगता है वो आपको वो कोलैब करा देते हैं।
हाँ, उनकी हाँ, उनकी टीम फॉर्मेशन होती है अलग से, अलग से टीम फॉर्मेशन का सेशन होता है कि तुम वहाँ पे जाओ।
हम्म।
डिस्कॉर्ड पे उनकी अलग से चैनल होती है कि यहाँ पे आकर के तुम टीम फॉर्म कर सकते हो।
हम्म।
इवन जो ऑफलाइन Hackathon सब में होते हैं वहाँ पे तो स्टेज पे बुला करके जिनको टीम चाहिए हो वो लोग स्टेज पे जाके बोल सकते थे ऐसा।
हम्म। ओके, तो एक बहुत ही अ, अलग तरह का क्वेश्चन आया है, choosing a career in in between blockchain developer और SDE, which is more beneficial according to salary?
Salary की मुझे ल-, मुझे लगता है Blockchain में ज़्यादा पैसा है। एसडी में कितना कमा लोगे, मैक्स टू मैक्स अगर जाओगे तो 1 करोड़ पर ईयर। मैंने Blockchain में ऐसे बंदे देखे हैं जिनकी 5-6 करोड़ पर ईयर की सैलरी है। तो पैसे
ओके, तो I think answer is very much obvious है।
हाँ।
तो यार एसडी वैसे भी ना, एसडी का जो रोड मैप है ना, वानकर, आपने ये क्वेश्चन पूछा है, काफी अलग होता है। मतलब ज्यादातर जो एसडी रोल्स होते हैं वो काफी डीएसए और ये सारी चीजें भी मानते हैं, ऐसा नहीं कि Blockchain में नहीं मांगा जाता, बट मुझे लगता है एसडी थोड़ा अलग डिपार्टमेंट हो गया एंड blockchain developer थोड़ा अलग ही डिपार्टमेंट हो गया। एंड सैलरी वाइज डेफिनेटली, क्योंकि वही डिमांड सप्लाई का खेल है, एसडी के लिए बहुत सारे लोग प्रिपेयर कर रहे हैं और Blockchain developer के लिए कम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सैलरी आप ज़्यादा ही देखोगे।
हम्म।
बट हाँ, उसके अपने वो भी हैं, ड्रॉबैक्स भी हैं, क्योंकि आपको फिर कम अपॉर्चुनिटीज़ भी दिखेंगी, तो you have to be good in those opportunities, ये भी आपको ध्यान देना है। Hackathon की कोई एज लिमिट होती है क्या आरव?
ना, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने तो ऐसे लोगों को देखा है जिनकी एज 60 प्लस है, वो लोग Hackathons में आ रहे।
वाओ, ग्रेट ग्रेट,
ला-, लास्ट टाइम मैं ईथ इंडिया में था तो वहाँ पे जिनकी experience 20 years plus, 30 years plus है, वो लोग काफी अच्छे लोग हैं, वो लोग Hackathons में आ रहे हैं, तुम उनसे डायरेक्टली बात कर रहे हो।
वाओ, समझ,
इवन जो प्रोटोकॉल्स के जो बड़े सीनियर पोजीशन पे होते हैं वो लोग आके Hackathons में बैठ लेते हैं।
हाँ।
मैं देख रहा था पॉलीगॉन की जो डेवरेल है, कुछ एसटीएफ करके नाम है, वो मतलब सारे Hackathons में पार्टिसिपेट करते हैं और वो काफी सीनियर पोजीशन पे है तब भी ऐसे।
हाँ, वाओ, मतलब ये टीम बिल्डिंग के लिए I think it's a good thing, right? तो ये तो मैंने देखा है बहुत सारी जो आपकी आईटी कंपनीज भी होती हैं वहाँ पे भी उनके इंटरनल Hackathons होते हैं ताकि एक ग्रुपिंग बन सके, और आई थिंक ये एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है टीम बिल्डिंग एक्सरसाइज करने का। Okay, so thank you so much Aarav, but before ending it, do you want to say something, anything specific to the audience, कुछ that you want to talk about, जो भी तुम्हारे मन में हो?
yes. हम्म, मैं एक चीज बोलना चाहूंगा कि आपके जो code eater चैनल है ना, इसकी एप्रिसिएशन मैंने बहुत जगह सुनी है।
ओके।
जब मैं ईथ इंडिया में था, तो मैं जहाँ पे बैठा था जिस टेबल पे, उस बगल वाले बंदे ने वो मतलब आपकी वीडियोज़ देख रहा था और वो प्रोजेक्ट बिल्ड कर रहा था। फिर मैं 2-3 बंदे ऐसे देखे कि सिर्फ़ आपकी एक टैब पे वो उसने खोल रखा है आपके वीडियोज़ और वो आपकी वीडियोज़ देख रहा। तो फिर मेरा इंटरेस्ट जगा कि मैं पूछता हूँ ना कि लाइक कि क्या क्या कर रहा है? फिर मैं पूछता हूँ कि क्या आप code eater देख रहे हो?
हाँ।
तो and he is like yes मैं code eater देख रहा हूँ, आपको भी पता है क्या? मैं भाई पता है <laughs> मैंने भी वहीं से करी है। और फिर मैंने उससे पूछा कि कैसे कंटेंट तो वो लाइक मतलब जितने भी लोगों से मैंने बात करा है ना, वो बोलते हैं कि code eater like is best कि हिंदी में ऐसा कंटेंट यूट्यूब पे है ही नहीं।
<laughs> Thank you.
फिर जो मेरे एक बहुत सीनियर मेंटर हैं, उन्होंने मुझे एक दिन कॉल करा और बोलते हैं Code eater तुम्हारा दोस्त है क्या?
हाँ।
मैंने बोला हाँ, जानता हूँ। फिर ही is like वो Blockchain ट्रेनर है, तो ही is like saying कि जो एमआईटी के कोर्सेज़ होते हैं ना, उस लेवल के इसके कंटेंट होते हैं और प्राइस मतलब बहुत कम है।
<laughs> ओह!
तो like he is helping Indian students तो काफ़ी appreciation
Thank okay thank you भाई मैंने कुछ पैसे ऐसे नहीं दिए हैं यार, कमेंट मत करना सब लोग कि <laughs> ऐसे देखे मैंने आरव से बुलाया।
सीरियसली मेरे पास वो लोग हैं।
आरव का okay
मेरे पास टेक्स्ट आते हैं ऐसे।
oh wow that's so nice. अच्छा है कि चीज़ें कुछ काम कर रही हैं एंड पे भी, तो thank you so much Aarav for the appreciation part. Okay, anything else Aarav, anything else और we should wind up for today? कोई कुछ suggestions that you want to give to the community?
Yes, suggestions कि थोड़े से मार्केट अभी खराब है बट तो मेहनत करते रहो लाइक ढंग से, अच्छी एफर्ट्स डालते रहो तो मार्केट तो ठीक होगी।
हाँ।
अगर if you are ready then कुछ अच्छा होगा for sure.
Okay nice.
So be ready मतलब ये जो 2-3 महीनों का मु 3-4 महीनों के बाद मुझे लगता है कि थोड़ी-सी तो हायरिंग सही हो जाएगी। तो ये बेस्ट टाइम है कि तुम खुद को प्रिपेयर कर पाओ अच्छे से उस बुल रन के लिए।
हम्म। समझ रहा।
यस।
और तुम्हें कुछ अलग से देखो गाइस नहीं करना है, तुम्हें कुछ अलग से प्रिपेयर नहीं करना है, तुम जो कर रहे हो बस वही करना है, उसको बस अच्छे से करना है। एज इन जावास्क्रिप्ट देखो तुम्हें यहाँ पे भी पढ़नी है, तुम्हें वहाँ पे भी पढ़नी है, बस तुम्हारा ओरिएंटेशन क्या होगा कि भाई तुम जो प्रॉब्लम सॉल्व करोगे वो Blockchain डोमेन की होंगी, और जो और लोग अभी तक सॉल्व कर रहे हैं वो वेब टू डोमेन की है। तो लेट्स से फॉर एग्जांपल आप चेनलिंक के एग्जांपल ही देख लो, चेनलिंक इतनी अच्छी कंपनी है and they do a lot of things based on JavaScript. तो आप जाओगे उनकी रेपो देखोगे तो JavaScript, Golang, they are doing each and everything. तो सॉल्टी भी है वहाँ पे, ऐसा नहीं है, बट वो भी अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा सॉल्टी में इंटरेस्ट है तो आप कर सकते हो, but at the end of the day सब कुछ वही रहना है, तो अच्छे से करो, सब हो ही जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला होगा और काफ़ी मज़ा भी आया होगा। अगर ऐसा है तो यार अभी तक आपने अगर कमेंट नहीं किया है तो कर दो, देख लो 200 कमेंट्स तक हम लोग पहुँचे हैं कि नहीं, और अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दो अगर हम लोग 500 लाइक्स तक पहुँचे हैं कि नहीं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आप कर दो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.